तो फाइनली HeroGlamour125 को इंडियन मार्केट में न्यू अपडेट के साथ लॉन्च कर दिया गया है। और जो ग्लैमर स्टैंडर्ड मॉडल यानी जो ओरिजिनल मॉडल मिलती है उसमें क्या कुछ चेंजेस किया गया है वो भी आगे हम लोग बात करने वाले हैं। और अभी आपको न्यू कलर ऑप्शन के साथ HeroGlamour125 देखने को मिल जाती है और भी कई सारे चेंजेस आपको इस बाइक में अभी देखने को मिल जाती है। तो अगर आप भी 2024 के अंदर 125 सीसी का कोई एक बाइक खरीदने की सोच रहे हो तो ये बाइक आपको पसंद आ सकती है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसे और नए वीडियोस के लिए चैनल को SUBSCRIBE भी कर दें ताकि आपको हमारे ऐसे ही वीडियोस मिले सबसे पहले। तो सबसे पहला जो चेंज किया गया है उसका हेडलैम्प यूनिट के अंदर है और अभी आपको एक्सटेक के डीआरएल्स के साथ इसका जो हेडलैम्प सेक्शन है ये देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको इसका हेडलैम्प में स्प्लिट डिजाइन भी देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहला अपडेट तो इसका हेडलैम्प के अंदर आपको दिया गया है। दूसरा जो अपडेट है अभी आपको इसमें यूएसबी चार्जिंग सॉकेट देखने को मिल जाती है जिसके मदद से आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर पाएंगे। वहीं पे इसके तीसरी अपडेट की बात करें तो इसका स्विच गियर को पूरी तरीके से बदल दिया गया है। अभी आपको इसमें और भी ज़्यादा प्रीमियम स्विचेस देखने को मिल जाती है जैसे हम लोगों को पहले स्प्लेंडर एक्सटेक 2.0 बाइक में देखने को मिली थी। साथ ही आपको हैजार्ड लाइट का भी फीचर अभी दे दिया गया है जो कि अभी आप इसका लेफ्ट हैंडल बार में देख सकते हो। इसके अलावा फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने को मिल जाती है इस बाइक में और इस डिजिटल डिस्प्ले में आपको बाइक से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी जैसे speedometer, trip meter, fuel gauge indicator, gear position indicator, engine check light, ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको इस बाइक में आई थ्री एस सिस्टम जो कि हीरो का स्टार्ट स्टॉप सिस्टम है ये भी देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको एक न्यू कलर ऑप्शन भी देखने को मिलती है ब्लैक कलर के साथ सिल्वर फिनिश में आपको ये न्यू कलर देखने को मिल जाती है। इसके अलावा जो पहले जो कलर्स आपको HeroGlamour125 में देखने को मिलती थी वो सारे कलर्स अभी भी आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा आपको सिंगल पीस सीट जो कि पहले देखने को मिलती थी वही आपको इस NewModel में भी देखने को मिल जाएगी। टायर साइज भी आपको सेम देखने को मिलती है जो पहले आपको देखने को मिलती थी और आगे और पीछे दोनों में ही आपको 18 इंचेस के एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको इसमें दो तरह का वेरिएंट देखने को मिलता है, ड्रम ब्रेक और disc brake variant. Disc brake वाला जो वेरिएंट है उसमें आपको फ्रंट व्हील में 240 mm का डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। तो जितने भी अपडेट्स आपको HeroGlamour125 model में देखने को मिलती है 2024 के अंदर, सारे अपडेट्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा जो इंजन स्पेसिफिकेशन है वो पहले की तरह सेम है। इंजन आपको इसमें 124.7 सीसी का 4 stroke air cooled B S six F I engine देखने को मिलती है जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करती है 10.39 बी एच पी का और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है 10.4 न्यूटन मीटर का। साथ ही आपको इसमें 5 स्पीड का मैनुअल गियरबॉक्स भी देखने को मिलती है। माइलेज की अगर बात करें तो ऑलमोस्ट सेम माइलेज आपको देखने को मिल जाती है NewModel में भी। 55 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इस बाइक में। अब अगर प्राइसिंग की बात करें कि किस प्राइस में आपको ये NewModel देखने को मिल जाती है, तो HeroGlamour125 का जो बेस वेरिएंट है जो कि ड्रम ब्रेक के साथ आती है, उसका एक्स शोरूम प्राइस है eighty three thousand five hundred twenty eight rupees. तो प्राइसिंग जो है यहाँ पे पहले से एक हज़ार रुपये ज़्यादा महंगी कर दी गई है इस बाइक को। वहीं पे इसका जो डिस्क ब्रेक वाला वेरिएंट है उसका एक्स शोरूम प्राइस है eighty seven thousand five hundred twenty eight rupees और इसमें भी आपको एक हज़ार रुपये ज़्यादा महंगी देखने को मिलती है अगर हम लोग पहले के बाइक के प्राइसिंग के साथ कंपेयर करें। और ऑन रोड प्राइस अगेन आपके स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि स्टेट वाइज जो है ऑन रोड प्राइस थोड़ा सा कम ज़्यादा हो सकता है। तो जितने भी अपडेट्स आपको न्यू HeroGlamour125 bike में देखने को मिलती है, सारे अपडेट्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। वैसे आपको ये बाइक कैसा लगा कमेंट पर ज़रूर बताइए, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को LIKE और चैनल को SUBSCRIBE भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.